khabreabtak, powered by Fly Appearance, the journey beyond your imagination. नमस्कार, मैं ज्योति श्रीवास्तव, स्वागत है आपका खबरें अब तक में। आज खबरें अब तक में बात होगी कारगिल विजय दिवस पर कुछ जाबाज जवानों की, शिक्षा के क्षेत्र में बरती जा रही घोर लापरवाही की और लोगों की जान बचाने वाले की जान की परवाह ना किए जाने की। इसके अलावा आज राजनीति में क्या कुछ हुआ खास वो भी बताएंगे, लेकिन उससे पहले हेडलाइंस पर एक नजर डालते हैं।
धारीवाल की जुबान फिसली, सदन में सभापति को दी गाली, कहा कोटा में रहना है कि नहीं। राजस्थान विधानसभा में कांग्रेस के वरिष्ठ विधायक और पूर्व यूडीएच मंत्री शांति धारीवाल ने सदन में यूडीएच की मांग पर बोलते हुए सभापति को गाली दे दी। सभापति संदीप शर्मा ने उन्हें टोका तो धारीवाल बोले, तुम तो कोटा के हो, कोटा में रहना है कि नहीं। बराक और मिशेल ओबामा ने किया राष्ट्रपति पद की उम्मीदवारी के लिए कमला हैरिस का समर्थन। पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति बराक ओबामा और उनकी पत्नी मिशेल ने शुक्रवार को कमला हैरिस की राष्ट्रपति पद की उम्मीदवारी का समर्थन किया। लगभग 1 मिनट लंबे वीडियो में दोनों ने कमला हैरिस के बीच एक निजी फोन कॉल का जिक्र किया। ओबामा ने हैरिस से कहा कि मैंने और मिशेल ने आपको ये बताने के लिए फोन किया है कि हम आपका समर्थन करते हैं। श्रीलंका में सितंबर में राष्ट्रपति चुनाव, विक्रमसिंघे ने निर्दलीय मैदान में उतरने का किया ऐलान। श्रीलंका के 2022 में आर्थिक रूप से दिवालिया होने के बाद ये पहला चुनाव होगा। राष्ट्रपति के वकील रोनाल्ड पेप्रा ने राष्ट्रपति चुनाव लड़ने के लिए विक्रमसिंघे की ओर से राशि जमा कराई है। अग्निवीरों को लेकर योगी सरकार का बड़ा फैसला, यूपी पुलिस और पीएसी में मिलेगा आरक्षण। uttar pradesh के मुख्यमंत्री योगी adityanath ने शुक्रवार को घोषणा की कि राज्य अग्निवीरों को यूपी पुलिस और पीएसी में आरक्षण प्रदान करेगा। 5 दिनों बाद बाजार में लौटा दम, sensex 1293 अंक चढ़ा, निफ्टी 24,850 के पास। घरेलू शेयर बाजार में मजबूती, खरीदारी के बाद शुक्रवार को 5 दिन बाद हरे निशान पर क्लोजिंग हुई। इस दौरान sensex 1300 अंक ऊपर बंद हुआ। वहीं दूसरी ओर निफ्टी शुक्रवार को रिकॉर्ड उच्च स्तर पर बंद हुआ।
हेडलाइंस के बाद आपका बहुत स्वागत है। आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले आज की वायरल वीडियो जरा आपको दिखा देते हैं। सावन का महीना, दिल में भोले की भक्ति और जुबां पर हर हर महादेव। कुदरती चुनौतियों और आसमान से बरस रही आफत के बीच भगवान शिव के भक्त शिवालयों में पहुंच रहे हैं। सावन में सांपों को देखना वैसे तो बहुत शुभ माना जाता है, लेकिन इसी बीच एक ऐसी वीडियो निकलकर सामने आई है जिसे देखने के बाद तो हर शिव भक्त भी कांप उठेगा। पहले तो देखिए ये वीडियो।
अरे के हाथ है यार, कोई मार दो यार भकाक से यार। हाथ को देख रहे, हाथ देख, हाथ देख, हाथ देख, हाथ देख। जी रुक जाओ, रुक जाओ, रुक जाओ। और मार दो, और मारो, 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 मारो।
आप भी इस वीडियो को देखकर चकित रह गए होंगे कि आखिर इस वीडियो में है क्या। आज भी गांव में जिन घरों में शौचालय नहीं है, वहां पर लोगों को खेत में ही शौच के लिए जाना पड़ता है। वायरल हो रही वीडियो में ये देखा जा सकता है कि खेत में बैठे एक शख्स को किस तरह अजगर ने गर्दन से पकड़ लिया है। दरअसल वह शख्स सुबह के समय खेत में शौच करने गया हुआ था कि तभी अजगर ने उस पर धावा बोलते हुए उसे जकड़ लिया और निगलने की कोशिश करने लगा। देखा जाए तो ये वीडियो जहां सावधानी बरतने के लिए आगाह कर रहा है, वहीं सरकार की शौचालयों वाली योजना को भी उजागर कर रहा है। सरकार दावा करती है कि गांव में शौचालय हैं और लोगों को अब बाहर शौच के लिए नहीं जाना पड़ता, लेकिन ये वीडियो सरकार के दावों की भी पोल खोल रही है। फिलहाल इसी के साथ रुख करेंगे हमारी खास रिपोर्ट्स की ओर। ये कहानी है उन शूरवीरों की जिन्होंने अपनी जान की परवाह न करते हुए देश के लिए हंसते हंसते कारगिल युद्ध में अपने प्राण न्यौछावर कर दिए। 25 साल पहले भारत के वीर सपूतों ने पाकिस्तानी सैनिकों के मंसूबों को पस्त करते हुए कारगिल की चोटियों पर तिरंगा फहराया था। 26 जुलाई 1999 का वो दिन हर भारतवासी के लिए गर्व का दिन था, जिसे हम आज भी याद करते हैं। इसलिए गर्व से भरे इस दिन को हम कारगिल विजय दिवस के रूप में मनाते हैं। 26 जुलाई की ये तारीख इसलिए भी ऐतिहासिक है क्योंकि इसी दिन ऑपरेशन विजय भी सफल हुआ था। इस ऑपरेशन में भारतीय सैनिकों ने जम्मू कश्मीर स्थित कारगिल के उन इलाकों पर दोबारा फतेह हासिल की थी जिन पर पाकिस्तानी सैनिकों और आतंकवादियों ने घुसपैठ कर कब्जा कर लिया था। लेकिन इस युद्ध में हमने अपने कई वीर सपूतों को भी खो दिया था। तो चलिए आपको आज इस खास दिन पर उन शहीदों के बारे में बताते हैं जिन्होंने बिना सोचे देश के लिए अपने प्राणों की आहुति दे दी।
देश में 26 जुलाई को हर साल कारगिल दिवस मनाया जाता है। 1999 में हुए कारगिल दिवस को आज 25 साल पूरे हो गए हैं। देश के वीर सपूतों ने अदम्य वीरता का परिचय देते हुए पाकिस्तान को इस युद्ध में धूल चटाई थी। भारतीय सेना के जवानों के पराक्रम से पाकिस्तान थर्रा उठा था। वो जवानों का रणकौशल ही था जिसके आगे पाकिस्तानी सेना ने घुटने टेक दिए। आज इस युद्ध के असली हीरो से आपको रूबरू करवा देते हैं, जो युद्ध लड़ते हुए देश के लिए शहीद हुए थे।
कैप्टन विक्रम बत्रा। ऑपरेशन विजय के दौरान 13 JKRIF के कैप्टन विक्रम बत्रा को पॉइंट 5140 पर कब्जा करने का काम सौंपा गया था। आगे से नेतृत्व करते हुए एक साहसी हमले में उन्होंने नजदीकी मुकाबले में 4 दुश्मन सैनिकों को मार गिराया। गंभीर रूप से घायल होने के बावजूद उन्होंने अपने लोगों का नेतृत्व किया और हमले को जारी रखा। भारी दुश्मन गोलाबारी का सामना करते हुए लगभग असंभव कार्य को पूरा किया और फिर शहीद हो गए। उनके साहसी कार्य से प्रेरित होकर उनके सैनिकों ने दुश्मन का सफाया कर दिया और पॉइंट 4875 पर कब्जा कर लिया। लेफ्टिनेंट मनोज कुमार पांडे। ऑपरेशन विजय के दौरान गोरखा राइफल से लेफ्टिनेंट मनोज कुमार पांडे को जम्मू और कश्मीर के बटालिक में खालूबार रिज को खाली करने का काम सौंपा गया था। 3 जुलाई 1999 को जब उनकी कंपनी आगे बढ़ रही थी तो उस पर दुश्मनों की भारी गोलाबारी हुई। उन्होंने निडरता से दुश्मन पर हमला किया, 4 दुश्मन सैनिकों को मार गिराया और 2 बंकरों को नष्ट कर दिया। उन्हें वीरता और सर्वोच्च बलिदान के कार्य के लिए परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया। लेफ्टिनेंट बलवान सिंह। लेफ्टिनेंट बलवान सिंह ने केवल 3 महीने की सेवा के साथ अधिकारी ने दृढ़ संकल्प के साथ अपने कार्य को पूरा किया। अधिकारी के प्रेरणादायक नेतृत्व, उनके साहस और उनकी बहादुरी ने टाइगर हिल पर कब्जा करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उन्हें उनके साहस और बहादुरी के लिए महावीर चक्र से सम्मानित किया गया।
जाहिर है 26 जुलाई 1999 को हुए कारगिल युद्ध में शहीद हुए सेना के तमाम जवानों और अधिकारियों के बलिदान को याद करते हुए उन्हें सम्मान देने के लिए कारगिल विजय दिवस मनाया जाता है। कारगिल युद्ध में भारत के कोने-कोने से लोग जुड़े और सैनिकों के समर्थन में आगे आए। कारगिल विजय दिवस देश की एकता और देशभक्ति का प्रतीक है। इसके साथ ही कारगिल युद्ध में शहीद हुए जवानों की वीरता भरी कहानी देशवासियों के लिए एक प्रेरणा है, जो देशवासियों में देश के लिए उनके कर्तव्य की भावना को जगाती है। फिलहाल इसी के साथ रुख करेंगे हमारी अगली रिपोर्ट की ओर। अशिक्षा अपराध और अंधविश्वास को बढ़ाती है। दुनिया भर की जनसंख्या का लगभग 18% हिस्सा अकेले भारत में निवास करता है। ऐसे में यहाँ लोगों का शिक्षित होना बहुत जरूरी है, मगर अफसोस कि यहाँ शिक्षा का स्तर कभी बढ़ता है तो कभी रुक जाता है और वजह है सिस्टम में कमियां। यहाँ शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए सभी एकता से काम नहीं करते। गांव में हालत सबसे ज्यादा खस्ता है, क्योंकि यहाँ तो विद्यालयों को कई कमियों से दो चार होना पड़ता है। ऐसे में मुरादाबाद के एक प्राथमिक विद्यालय के हालातों से आपको रूबरू करवाएंगे तो आप भी हाय तौबा करने से खुद को रोक नहीं पाएंगे।
दरअसल यहाँ एक विद्यालय की हालत ये है कि यहाँ 2017 में विद्युत विभाग बिजली का मीटर को रख गए हैं, लेकिन अब 2024 तक कोई मीटर लगाने नहीं आया। देखिए ये रिपोर्ट। मुरादाबाद के भगतपुर ब्लॉक के नकटपुरी कला के प्राथमिक विद्यालय में सरकार विद्यालयों की कायाकल्प करवाने का दावा तो करती है, लेकिन मौजूदा स्थिति कुछ और ही बयां करती है। एक ऐसा ही मामला नकटपुरी कला के प्राथमिक विद्यालय का सामने आया है, जहां की प्राथमिक विद्यालय की मौजूदा स्थिति सरकार के खोखले दावों की पोल खोलती नजर आ रही है। यहां 2017 में विद्युत विभाग के कर्मचारी बिजली का मीटर तो विद्यालय में पहुंचा गए, लेकिन आज तक उसे लगाने कोई नहीं आया है, जबकि विद्यालय से 20 मीटर की दूरी पर ही 11,000 की लाइन गुजर रही है और आज तक विद्यालय में लाइट की व्यवस्था नहीं हो पाई। लाइट की व्यवस्था न होने के कारण कक्षा 5 तक के बच्चों को पढ़ने में काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। भीषण गर्मी के चलते बच्चे स्कूल में आने के लिए असमर्थ हैं। स्कूल में समरसेबल पानी की टंकी, शौचालय, बिजली के पंखे, बल्ब आदि की व्यवस्था है। लाइट ना होने के चलते इनका प्रयोग बच्चे नहीं कर पा रहे हैं और गर्मी में कॉपी किताबों से अपनी हवा करते रहते हैं।
अनिका भटनागर।
कौन सा पद है आपके पास में?
मैं यहाँ प्राथमिक विद्यालय नकटपुरी कला में प्रधान अध्यापक के पद पर कार्य करती हूँ।
यहाँ पर लाइट को लेकर के क्या कहना चाहेंगे आप?
सर, हम लाइट के लिए कई बार प्रयास कर चुके हैं, झटपट पोर्टल पर भी हमने रजिस्ट्रेशन करवा दिया, लेकिन उसके बाद भी कुछ नहीं हुआ। और हमने कई बार इलेक्शन के दौरान भी, उससे पहले भी जो है अपने आला अधिकारियों को लेटर लिखकर भेजा है, लेकिन उसके बाद भी कुछ नहीं हुआ।
कोई सुनवाई नहीं हो रही है।
तो कितने समय से लाइट नहीं है यहाँ?
बच्चों सर, यहाँ लाइट तो शुरू से ही नहीं है। सन 2017 में यहाँ मीटर तो आ गया था, लेकिन लाइट आज तक नहीं आई।
शुरू। जी। लाइट नहीं है।
ये देखा गया बिजली की फिटिंग भी है, पंखे भी हैं और सारी व्यवस्था है,
हमने अपनी तरफ से सब काम करा रखे हैं, जो विभाग से पैसा आया था हमने फिटिंग वगैरह सब कराई है, पंखे वगैरह भी खरीदे हैं।
अच्छा, जो लाइन है बिजली की वो कितनी दूर है स्कूल से?
स्कूल से लगभग 500 मीटर।
500 मीटर की दूरी पर है। अच्छा, इससे अगर कनेक्शन किया जाए तो लाइट आ सकती है।
हाँ, अगर यहाँ एक छोटा ट्रांसफर भी रख दिया जाए तो अभी स्कूल में लाइट आ सकती है और बच्चों की पढ़ाई भी ठीक ढंग से हो सकती है।
जी।
क्या इस विषय में आपने अपने विभाग को अवगत कराया था?
बच्चे पढ़ जी, हम कई बार लिख के दे चुके हैं।
अच्छा, तो दिक्कतें तो काफ़ी आती होंगी
तो ऐसे कोई
जी
बच्चों को पढ़ाने में, बहुत काफ़ी दिक्कतें आ रही होंगी सर।
हाँ, बच्चों को सर जैसे बहुत गर्मी होती है तो परेशानी तो होती है।
जी।
वहीं यहां पढ़ने वाले बच्चों ने बताया कि स्कूल में पढ़ने के दौरान इस मौसम में विद्यालय में बहुत गर्मी लगती है, हम सही से पढ़ भी नहीं पा रहे हैं।
बंस।
कौन से स्कूल में पढ़ने आते हैं आप?
प्राथमिक विद्यालय नकटपुरी कला सेकंड।
अच्छा, पढ़ाई अच्छी होती है?
अच्छी होती है।
जी। तो यहाँ इतने सारे बच्चे पढ़ने के लिए आए हैं आज और हवा ये कॉपियों से कर रहे हैं, क्या मतलब क्या है मामला?
सर जी यहाँ लाइट नहीं आती,
लाइट नहीं आती है? अच्छा, आप पढ़ते हैं तो कोई दिक्कतें आती हैं पढ़ने में? क्या दिक्कतें आती हैं?
गर्मी लगती है सर जी मुझे
गर्मी लगती है। अच्छा, पढ़ाई भी सही से नहीं कर पाते होगे आप? अच्छा,
पसीना किस लिए आ रहा है आपको इतना?
गर्मी से।
क्या
गर्मी के कारण इतना पसीना आ रहा है। ठीक।
वाह।
कौन से स्कूल में पढ़ते हैं आप?
नकटपुर।
जी, कौन सी क्लास में पढ़ते हैं?
5।
5वीं क्लास में। जब पढ़ने के लिए आते हैं तो क्या गर्मी लगती है यहाँ?
हाँ, पढ़ाई नहीं हो सकती है, पढ़ाई नहीं
पढ़ाई नहीं होती है गर्मी के कारण। पंखे तो लगे हैं लेकिन लाइट आती है नहीं आती?
नहीं।
लाइट नहीं आती है।
इसके अलावा बच्चों के अभिभावकों का कहना है कि विद्यालय में अमीरों के बच्चे पढ़ रहे होते तो लाइट की व्यवस्था हो गई होती। यहाँ सभी गरीबों के बच्चे पढ़ने के लिए आते हैं, इसलिए विद्यालय में लाइट की व्यवस्था नहीं हो पा रही है। सुनिए अभिभावकों का दर्द।
सिद्धा है, नगरपुरी के रहने वाले हैं, नगरपुरी।
जी, आपके बच्चे भी आते हैं प्राथमिक विद्यालय में पढ़ने के लिए?
जी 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 आते
आज प्राथमिक विद्यालय में बच्चे काफ़ी गर्मी में थे और पढ़ाई के दौरान कॉपियों से हवा कर रहे थे, तो सर क्या कहना चाहेंगे इसमें, क्या लाइट नहीं आ पाती?
जी जी। लाइट नहीं आ रही साहब यहाँ, काफ़ी है ही नहीं, लाइट आई नहीं है यहाँ कभी बिल्कुल।
कितने समय से नहीं है? अच्छा, तो स्कूल के पास से लाइन कितनी दूर से गुजर रही है?
बस 20 मीटर होगी ज़्यादा से ज़्यादा, उसके बाद में लाइट नहीं है।
उसके बाद भी लाइट नहीं आ पाती। पढ़ाई के दौरान बच्चों को काफ़ी दिक्कत आती होंगी।
बहुत परेशानी है साहब, पढ़ नहीं पाते बच्चे।
जी।
आपने कभी इसकी शिकायत करी है आला अधिकारी?
बहुत बार करी है साहब,
क्या आश्वासन मिलता है बिजली विभाग की तरफ?
कुछ भी नहीं आया आज तक, कोई रिजल्ट नहीं है।
अच्छा, कोई आश्वासन ही नहीं मिल पाता।
अच्छा, जैसे कुछ ग्रामीणों का कहना है कि इलेक्शन सब टाइम में तो पीरियड में लाइट आ जाती है।
नहीं, इलेक्शन में भी केबल डाल उल के गाँव में चलाते हैं।
ना ना। अच्छा, ठीक।
हाँ, गाँव में चलाते हैं।
के पास।
मैं जिला पंचायत सदस्य वार्ड नंबर 36 से, और ये मेरे ही क्षेत्र में गांव पड़ता है नकटपुरी कला, ब्लॉक भगतपुर टांडा।
जी।
और इसमें जो है लगभग 2005 का में इस स्कूल की स्थापना हुई है और उसी टाइम से जो है बिजली की मांग कर रहे हैं, बाकी अभी तक जो है कोई समाधान नहीं हो रहा। जबकि मात्र 20 मीटर की दूरी पर 11,000 की लाइन जा रही है, ज़्यादा लंबा चौड़ा वो नहीं है। अगर शासन प्रशासन इस पर संज्ञान लेवे तो शायद बच्चों को बहुत बड़ी राहत मिल सकती है, क्योंकि ना तो शिक्षक सही से पढ़ा पा रहे, स्कूल में इतनी भीषण गर्मी है कि कोई भी आदमी रुक नहीं पा रहा, और बच्चे भी बहुत ही परेशान है, कॉपियों से वो करते हैं। और जब क्या ये शिक्षक बेचारे घर जाते हैं गाँव में तो वो सीधी कह देते हैं कि भाई क्या करें बताओ, जब स्कूल में बिजली की व्यवस्था नहीं है तो हम क्या करें। इस तरह से हमारे बच्चों का जो है कुछ भी हो सकता है फिर गर्मी में। तो मैं सरकार से, माननीय मुख्यमंत्री योगी जी से, माननीय मुरादाबाद डीएम साहब से ये अपील करता हूँ कि इसमें जल्दी से जल्दी बिजली की व्यवस्था कराई जावे ताकि बच्चों को राहत मिल सके गर्मी से।
मुख्यालय कितनी दूर है यहाँ से, जनपद मुख्यालय?
जनपद मुख्यालय लगभग 13 किलोमीटर होगा यहाँ से,
13 किलोमीटर।
जी।
और 13 किलोमीटर। इसमें सारे अधिकारियों को हमने अवगत भी करा दिया, मान लो डीएम साहब को भी अवगत करा दिया, उसके पहले भी बीएसए साहब को भी जो है अवगत करा दिया, बाकी अभी तक कोई संज्ञान नहीं ले रहा।
कोई
क्या आश्वासन मिलता है वहाँ से आपको?
आश्वासन ये मिलता है कि हो जाएगी हो जाएगी, 3-4 साल तो मुझे हो गए इसकी मांग करते हुए, अभी तक जो है अधिकारी जो है कोई संज्ञान नहीं ले पा रहे।
तो आपने इसकी शिकायत बिजली विभाग से भी की है?
बिजली विभाग से भी की है और शायद जो स्कूल में प्रधान अध्यापक जी हैं उन्होंने भी इसकी कई बार जो है कनेक्शन के लिए वो कर रखा है, जबकि स्कूल के अंदर जो है टंकी भी लगा हुई है, पंखे भी लगे हुए हैं, मात्र बिजली की कमी है, सारी फैसिलिटी जो है बाकी मौजूद है स्कूल के अंदर।
अच्छा, अगर लाइट की व्यवस्था यहाँ हो जाए तो जो बच्चे पढ़ने वाले हैं उनकी संख्या और भी हो सकती है।
हाँ, स्कूल में जो है अगर लाइट की व्यवस्था हो गई तो बच्चों की संख्या जो है ज़्यादा बढ़ जाएगी, क्योंकि यहाँ जो है सारे गरीब लोग रहते हैं, ज़्यादा अमीर लोग हैं नहीं जो है, तो उन्हें फीस में उसमें थोड़ी परेशानी पड़ती है, तो इसलिए अगर यहाँ लाइट की व्यवस्था हो गई तो बच्चों की संख्या ज़्यादा बढ़ जाएगी।
जी। अच्छा, एक तरफ तो सरकार जो शिक्षा पे ज़्यादा जोर देती है, वहीं दूसरी तरफ बच्चों को जो सुविधा है बच्चों को पढ़ने के लिए वो सुविधा है नहीं, तो क्या कहना चाहेंगे इस पर?
नहीं, सरकार तो सुविधा दे रही है, सरकार की सुविधा ही बढ़िया, टीचर ही बढ़िया है, सब कुछ है।
जी। जी।
बाकी ये तो अधिकारियों के ऊपर है ना, अधिकारियों को इस पर संज्ञान लेना चाहिए कि हमारे जो है जो भी है कि हमारे क्षेत्र में बिजली की व्यवस्था है नहीं है, ये तो अधिकारियों को देखना चाहिए।
अब आप लोगों की क्या मांग है?
हमारी मांग ये है कि यहाँ अगर जल्दी से जल्दी लाइट की व्यवस्था हो जाए तो ज़्यादा बेहतर हो जाएगा।
मुरादाबाद से CNews संवाददाता जाबिर हुसैन की रिपोर्ट। देखा जाए तो आप सोच सकते होंगे कि आखिर इस समस्या के साथ बच्चे भला कैसे पढ़ सकते हैं। सोचिए, विद्युत विभाग की ये लापरवाही कितनी बड़ी है कि 2017 से यहां आज तक मीटर लगाने कोई नहीं आ पाए। गांव में उच्च शिक्षा के प्रसार से हम नए भारत की नींव रख सकते हैं, मगर ऐसी लापरवाही हमें रोकती है, जिस पर प्रशासन को भी ध्यान देने की जरूरत है और ऐसी लापरवाहियों पर नकेल कसने की भी जरूरत है। फिलहाल रुक करेंगे अगली रिपोर्ट की ओर। बारिश के मौसम में अक्सर सांपों का निकलना आम बात है, लेकिन जब ये सांप किसी के घर में या आंगन में निकलते हैं तो सभी को रायसेन में कैलाश गौड़ की याद आती है और तत्काल कैलाश को फोन कर बुलाया जाता है और उसके बाद सांप का रेस्क्यू शुरू होकर उसको पकड़ने के बाद खत्म होता है। लेकिन आपको बता दें कि रायसेन नगर में कैलाश गौड़ ही हैं जो सांपों का रेस्क्यू कर पाते हैं, लेकिन कैलाश गौड़ को अफसोस इस बात का है कि उन्हें नगर पालिका से या प्रशासन से कोई भी मदद नहीं मिलती, जबकि बारिश के मौसम में भोपाल नगर निगम में भी सांपों को पकड़ने के लिए सांपों के विशेषज्ञों को रखा जाता है। देखिए पूरी रिपोर्ट। इन दिनों बारिश की शुरुआत में कई जगह अचानक जहरीले सांप निकलने की घटनाएं सामने आती हैं। ऐसे में लोगों को इन जहरीले सांपों से सतर्क रहने की आवश्यकता है। ऐसा ही वाकया रायसेन नगर के बाईपास रोड पर Anshika highway nature valley farm house पर देखने को मिला। यहां एक 10 फीट से ज्यादा लंबा धमना प्रजाति का सांप लोहे को जाली में फंस गया, जिसकी जानकारी मिलने पर रायसेन गोपालपुर निवासी सांपों का रेस्क्यू करने वाले कैलाश को यहां बुलाया गया।
कैलाश आमतौर पर घरों और कहीं भी सांप पकड़ने में माहिर हैं। उन्होंने करीब आधे घंटे की मेहनत के बाद किसी तरह लोहे की जाली में बुरी तरह फंस चुके सांप को सकुशल तरीके से निकालकर पकड़ लिया। इस तरह एक सांप का लाइव रेस्क्यू किया गया। बता दें, कैलाश फोन से सूचना पर बिना किसी फीस के ये काम समाज सेवा के रूप में कई सालों से करते आ रहे हैं, जिसकी नगर में काफी प्रशंसा भी की जाती है। लोगों ने उनकी इस समाज सेवा के लिए जिला प्रशासन से उन्हें सम्मानित करने की मांग की है, लेकिन कैलाश का कहना है कि अपनी जान खतरे में डालकर वो जहरीले सांपों की और इंसानों की जान बचाते हैं। उसके बाद भी नगरपालिका या स्थानीय प्रशासन से किसी प्रकार की कोई मदद नहीं मिल रही। कैलाश ने नगरपालिका से नौकरी पर रखने की मांग की है। सुनिए।
क्या नाम है आपका?
कैलाश गौड़।
कैलाश जी, कब से ये सांप पकड़ रहे हैं और क्या नगर पालिका परिषद द्वारा आपको कुछ राशि दी जाती है?
कुछ राशि नहीं मिलती साहब, फिर ही निःशुल्क सेवा कर रहा हूँ मैं तो। और जो मिल जाए, मजदूरी छोड़ के काम करने जाता हूँ तो वहाँ से भी काम छोड़ के मुझे रात जाना पड़ता है। रात बिरात कभी आ गया कोई तो रात में भी मना नहीं करता, चलो साहब आओ, पहुँच जाता हूँ। सब सेवा कर रहा हूँ, कोई राशि कहीं से नहीं मिलती,
नगर पालिका से कोई राशि नहीं मिलती, फिर घर कैसे चलाते हैं?
बस मेहनत मजदूरी करता हूँ और अपना घर चला रहा हूँ।
लेकिन जब आपके पास फोन आ जाता होगा तो आपकी मजदूरी का नुकसान होता होगा।
हाँ हाँ, मजदूर का नुकसान होता है, जो कुछ दे दिया तो दे दिया, नहीं दिया तो ठीक है।
नहीं देते।
हाँ, कई लोग नहीं देते, कई लोग देते भी हैं, सभी बातें हैं। तो वो क्या है कि वो तो निःशुल्क सेवा हो रही है अभी फिलहाल में तो, और करीबन 30-32 साल से कर रहा हूँ मैं ये काम।
अभी तक कितने लंबे लंबे बड़े बड़े सांप तक रेस्क्यू किया?
10 फीट, 10 फीट 11 फीट, हाँ रेस्क्यू कर चुका हूँ मैं।
क्या मांग करते हैं नगर पालिका परिषद से तनख्वाह मिलना चाहिए?
हाँ, मिलना चाहिए कुछ, मेरे भी बीवी बच्चे हैं, सब लोग हैं मेरे भी, तो मुझे कुछ मिले तो अच्छी बात है, जो भी दें वो रखे मेरे को बस।
रायसेन से CNews संवाददाता अरशद मसूद की रिपोर्ट। जाहिर है कैलाश अब तक सैकड़ों सांपों का रेस्क्यू कर चुके हैं, लेकिन इसके लिए सरकार की ओर से ना तो कोई आर्थिक सहायता मिलती है और ना संसाधन। बावजूद इसके कैलाश अपने दृढ़ संकल्प और बुलंद हौसलों की मिसाल पेश करते हैं और अपनी जान पर खेलकर सांपों के साथ साथ इंसानों की भी जान बचाते हैं। ऐसे में प्रशासन को चाहिए कि वो कैलाश को आर्थिक सहायता दे, साथ ही वो समुचित संसाधन मुहैया कराए जो एक सांप पकड़ने वाले व्यक्ति को दिए जाते हैं, जिससे उनकी जान को कोई खतरा ना हो। तो ये तो थी खबरें अब तक की खास रिपोर्ट, लेकिन इसके अलावा आज कौन सी खबरें रही चर्चा का विषय, चलिए उन पर भी डाल लेते हैं नजर। सर्वोच्च न्यायालय ने राज्य सरकारों द्वारा कांवड़ मार्ग पर स्थित दुकानदारों को नाम पट्टिका लगाने के आदेश पर अंतरिम रोक जारी रखी है। सुप्रीम कोर्ट ने uttar pradesh सरकार के हलफनामे के बाद भी आदेश पर रोक जारी रखी है। इससे पहले uttar pradesh सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में एक हलफनामा दायर किया, जिसमें सरकार ने कांवड़ यात्रा के दौरान दुकानों पर नाम पट्टिका लगाने के अपने आदेश का बचाव किया।
यूपी सरकार ने अपने हलफनामे में कहा है कि उसके दिशा निर्देश कांवड़ यात्रा के शांतिपूर्ण समापन और पारदर्शिता कायम करने के लिए उद्देश्य से दिए गए थे। वहीं समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष akhilesh yadav ने कहा कि keshav prasad maurya दिल्ली के मोहरे बन गए हैं, वह दिल्ली के वाईफाई के पासवर्ड बन गए हैं। इस पर keshav prasad maurya ने भी पलटवार करते हुए कहा, कांग्रेस का मोहरा बन चुके सपा बहादुर akhilesh yadav भाजपा को लेकर गलतफहमी पालने, अति पिछड़ों को निशाना बनाने, अपमान करने की जगह सपा को समाप्त होने से बचाने पर ध्यान दें। इसके अलावा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में नीति आयोग की बैठक में शामिल होने से एक दिन पहले बनर्जी ने राजधानी में कहा कि इस नीति आयोग को रोकें, ये बैठकें बुलाने के अलावा कुछ नहीं करता, योजना आयोग को वापस लाओ। वहीं कर्नाटक कैबिनेट ने शुक्रवार को रामनगर जिले का नाम बदलकर बेंगलुरु दक्षिण करने को मंजूरी दे दी है। फैसले की जानकारी देते हुए कानून और संसदीय कार्य मंत्री HK Patil ने कहा कि ब्रांड बेंगलुरु को ध्यान में रखते हुए राज्य सरकार ने यह फैसला लिया है। उन्होंने कहा कि बेंगलुरु ब्रांड को ध्यान में रखते हुए कैबिनेट ने रामनगर के विधायकों द्वारा प्रस्तुत प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया है। हालांकि मंत्री ने स्पष्ट किया, ये केवल नाम का परिवर्तन है और बाकी तालुका वही रहेंगे। इसी के साथ मुझे दे इजाजत, मगर जाते जाते एक बात जरूर करेंगे। मोदी सरकार के तीसरे कार्यकाल का पहला बजट पेश हुआ तो किसानों की उम्मीदें एक बार फिर धरी की धरी रह गई। एक बार फिर उनको लगा कि उनको सुनने वाला कोई नहीं है, वहीं उनकी चिंता किसी को नहीं है। उनको सरकार केवल छलने का काम करती है। हर बार वादा करके सरकार किसानों को भूल जाती है और फिर बातें बनाती है। मगर क्या यही पूरा सच है? क्योंकि मोदी सरकार 3.0 के पहले बजट में वित्त मंत्री ने सरकार की जिन 9 प्राथमिकताओं का जिक्र किया, उसमें विकसित भारत के लिए रोजगार, महंगाई नियंत्रण, कृषि, महिला युवा विकास के साथ साथ मध्यम वर्ग के लिए पहली बार सकारात्मक सोच सामने आई। बावजूद इसके विपक्षी दल किसी न किसी बहाने उसका विरोध करते हुए संसद में हंगामा बरपा रहे हैं। तय है कि विपक्षी दल किसान आंदोलन को उग्र करने के प्रयास करेंगे। ऐसा इसलिए भी लग रहा है कि बुधवार को ही नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी से नई दिल्ली में मुलाकात करने के बाद किसान नेताओं ने साफ कर दिया है कि दिल्ली मार्च का उनका कार्यक्रम जारी रहेगा। संसद सत्र जारी है, ऐसे में किसान आंदोलन को लेकर प्रतिपक्ष सरकार पर हमलावर होगा। एक बार फिर किसान आंदोलन के उग्र से उग्रतर होने की संभावनाएं हैं, जिससे आम जनता को भारी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए सरकार को अभी से कहीं ना कहीं अलर्ट हो जाने की जरूरत है, क्योंकि इस बार इस समस्या का समाधान बाद से ही निकालना होगा। इसी के साथ मुझे दे इजाजत। जाते जाते पेश है आज का सुविचार। फिर से प्रयास करने से कभी मत घबराना, क्योंकि इस बार शुरुआत शून्य से नहीं, अनुभव से होगी।